कोई भी पुरानी गाड़ी जितनी पुरानी होती चली जाती है, उसमें फॉल्ट जो है उतने ही नए नए किस्म के आने लग पड़ते हैं। जी हाँ, मैं सही कह रहा हूँ, जितनी पुरानी गाड़ी हो जाएगी उस गाड़ी में फॉल्ट उतने ही नए नए आएँगे, क्योंकि उसमें पता नहीं कितने हाथ लग चुके होते हैं वायरिंग में, हर तरह की चीज़ों में। मतलब उस गाड़ी के साथ में अत्याचार बहुत हो चुका होता है, तो उसमें फॉल्ट डायग्नोज करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो आज हम बात करने वाले हैं इस पुरानी गाड़ी में ब्रेक स्विच के फॉल्ट की। जी हाँ, जो ब्रेक दबाने के ऊपर आपकी जो पीछे की लाइट है, ब्रेक लाइट, जो स्टॉप लाइट जिसको हम बोलते हैं, वो इस गाड़ी में जल नहीं रही है बेसिकली। तो इसको डायग्नोस करना आज मैं आपको बताता हूं कि कई बार कितना मुश्किल हो जाता है। यहाँ पे ब्रेक पैडल के ऊपर में आपका ब्रेक स्विच लगा होता है, जो कि आपकी ब्रेक लाइट या फिर स्टॉप लाइट को ऑपरेट करता है। यहाँ पे बेसिकली दो वायर्स हैं, तो इनको पॉजिटिव नेगेटिव समझने की गलती मत कीजिएगा। ये दोनों ही वायर्स जो होती हैं पॉजिटिव रहेंगी, या तो नेगेटिव रहेंगी या तो पॉजिटिव रहेंगी, सेम रहेंगी। मेनली स्विच का काम होता है करंट को कट ऑफ करना। अब इस टेस्ट पेन से मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कि वोल्टेज आ रही है कि नहीं आ रही है, ये सबसे पहले अपने को चेक करना है। तो टेस्ट पेन का मैं यहाँ पे यूज किया हूँ, आप मल्टीमीटर का भी कर सकते हैं। तो एक जो प्रॉब है इसकी वो ग्राउंड हम दे देते हैं और टेस्ट पेन का दूसरा सिरा जो है हम ब्रेक स्विच के ऊपर टर्मिनल्स के ऊपर में लगाएंगे। तो यहाँ पे बेसिकली करंट आना चाहिए किसी भी एक वायर में, चाहे ब्रेक दबी हो चाहे ना दबी हो, किसी एक वायर में यहाँ पे करंट जरूर आना चाहिए। जिस टाइम पे ब्रेक पैडल नहीं भी दबाया है तब भी एटलीस्ट एक वायर पे यहाँ करंट आना चाहिए। तो ये पिंक वाली वायर पे यहाँ पे कोई करंट जो है दिखा नहीं रहा है, बल्ब मेरा यहाँ पे ग्लो नहीं कर रहा है, मतलब यहाँ पे पॉजिटिव की सप्लाई अभी फिलहाल इस वायर में नहीं है। तो सेकंड वायर में आनी चाहिए, तो यहाँ पे सेकंड वायर में भी कोई भी सप्लाई यहाँ नहीं है। अगर आपकी गाड़ी किसी बाहर के मैन्युफैक्चरर की है तो आपको सेम चीज़ जो मल्टीमीटर से चेक कर लेनी है, जरूरी नहीं है कि यहाँ पे पॉजिटिव सप्लाई आए, कई बार ग्राउंड भी आता है। तो ये हमने चेक कर लिया। तो अब अपने को पता लग चुका है कि ब्रेक स्विच के ऊपर में सप्लाई ही नहीं आ रही है। तो ऑब्वियस सी बात है नेक्स्ट स्टेप अपना जो होगा वो फ्यूज बॉक्स चेक करना होगा। तो ये फ्यूज बॉक्स के ऊपर में जितने भी आपको फ्यूज लगे हैं वो आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि आपकी कोई भी गाड़ी हो, अगर आपको फ्यूज बॉक्स अपना चेक करना है तो इस तरह के टेस्ट पेन की सहायता से आप एक एक फ्यूज के दोनों टर्मिनल के ऊपर में, एक फ्यूज पे दो टर्मिनल होते हैं, दोनों टर्मिनल के ऊपर में सिंगल सिंगल आपको पॉइंट करके यहाँ पे चेक कर सकते हैं। हर पॉइंट के ऊपर में बल्ब ग्लो करना चाहिए। एक डिटेल्ड वीडियो भी मैं आपको छोटी सी वीडियो आप बना के दे दूंगा कि फ्यूज बॉक्स कैसे चेक किया जाता है, किस तरीके से। तो यहाँ पे हम बेसिकली फ्यूज बॉक्स चेक कर रहे हैं और यहाँ पे कंप्लीट फ्यूज बॉक्स में जो नीचे वाली रो है वहां पे हर जगह में सप्लाई जो है आ रही है, सारे फ्यूज के हैं। तो ऊपर वाला जो मेरा फ्यूज बॉक्स का जो ऊपर वाली रो है यहाँ पे भी चेक कर लेते हैं। ये मैं उस केस में बता रहा हूं जब आपको फ्यूज बॉक्स में पता नहीं होता कि आपका कौन सा फ्यूज किस चीज का है। ये गाड़ी बहुत ही पुरानी हो चुकी है, हालांकि मुझे पता है कि इसका ब्रेक स्विच का फ्यूज कौन सा है, बट फिर भी मैं आपको एक तरीका बता रहा हूं चेक करने का। तो यहाँ पे कंप्लीट फ्यूज बॉक्स में हमारी हर जगह सप्लाई है।
मतलब हमारा पॉजिटिव वहाँ पे जाना चाहिए। बट यहाँ पे एक आपको जाते जाते जानकारी भी दे देता हूँ मैं साथ में कि अगर आपको फ्यूज बॉक्स चेक करना हो तो जैसे ये दो टर्मिनल है, इसके ऊपर में दो डॉट्स आपको दिख रहे होंगे। तो यहाँ पे एक टर्मिनल के ऊपर में आपको पॉइंटर लगाना है और फिर उसके बाद में नीचे वाले टर्मिनल पे पॉइंटर लगाना है। इस तरह से फ्यूज आपके चेक किए जाते हैं। दोनों पॉइंट्स के ऊपर में बल्ब ग्लो करना चाहिए। अगर किसी एक ही पॉइंट पे बल्ब ग्लो कर रहा है मतलब आपका फ्यूज खराब है तो उसको आपको रिप्लेस करना हो। इस टेस्ट पेन का मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूँगा, या आप, आप चाहें तो घर पे भी बना सकते हैं, वो भी मैं आपको एक वीडियो में दिखा दूँगा। अब फ्यूज बॉक्स हमारा ओके है तो यहाँ पे हमारी सप्लाई आनी चाहिए किसी भी एक पॉइंट के ऊपर में, एटलीस्ट दोनों में से जो दो वायर्स हैं दोनों में से किसी एक वायर पे तो पक्का आनी चाहिए, चाहे ब्रेक पैडल दबा हो चाहे ना दबा हो, एक कनेक्शन पे हमारे को पॉजिटिव यहाँ मिलना चाहिए, जो कि हमारे को नहीं मिल रहा है। तो अब कहानी हो जाती है गड़बड़। फ्यूज बॉक्स ओके है, करंट अपने को सप्लाई नहीं मिल रहा, और कोई भी अगर मैकेनिक की वीडियो देख रहा होगा तो आप लोग जानते होंगे कि ये किसी भी मैकेनिक के लिए नाइटमेयर हो जाता है। मतलब बहुत दर्द भरी कहानी होती है, क्योंकि उसको लग जाता है पता कि भैया अब चेक करनी पड़ेगी अपने को वायरिंग, एक एक वायरिंग चेक करनी पड़ेगी। तो वायरिंग चेक करने के लिए हम स्टेप बाय स्टेप ही चलते हैं हमेशा। फ्यूज बॉक्स से निकलता हुआ पहला ही कपलर ये है, जो फ्यूज बॉक्स के निकलने के बाद में जब बाकी मेरा ब्रेक स्विच वगैरह पे जाएगा। तो ब्रेक स्विच की जो वायर्स हैं दोनों, यहाँ पे मेरे को कलर कोड देखना है। तो एक वायर जो है ग्रीन के ऊपर में व्हाइट है और एक वायर जो है वो पिंक है। कलर कोड देखना बहुत जरूरी होता है क्योंकि आपको कलर कोड मैच करके ही वायरिंग जो है ट्रेस आउट करनी होती है। तो यहाँ ब्रेक स्विच मैंने निकाल लिया है बाहर, ताकि दोनों में से किसी भी वायर के ऊपर में हमेशा सप्लाई जाती रहे। अगर ब्रेक स्विच लगा रहेगा तब क्या होगा कि एक वायर जो है कट हो जाएगी, हमारे को वायरिंग चेक करने में थोड़ी मुश्किल होगी। तो अब हमारा ब्रेक स्विच जब बाहर है तब ये जो कपलर है इसके ऊपर में जो ग्रीन के ऊपर में व्हाइट वाली वायर है और जो पिंक वाली वायर है, इन दोनों के ऊपर में मुझे सप्लाई चेक करनी है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि सप्लाई नहीं आ रही है पहले ही पॉइंट पे। इसके बाद में जब कहानी होती है वो तो बाद में देखेंगे। तो पहला ही जो मेरा जंक्शन है, फर्स्ट जो मेरा स्टॉपेज है, वहीं पे मेरी कोई सप्लाई नहीं आ रही है इस वाले कपलर पे। ये इमीडिएट कपलर निकला है फ्यूज बॉक्स से बाहर। अब मैं आपको मजेदार कहानी ये बताता हूं कि जिस टाइम पे मैंने कॉन्टिन्यूटी चेक करने के लिए, बेसिकली क्या होता है, नेक्स्ट स्टेप हमारा होता है कि फ्यूज बॉक्स से लेके इस कपलर तक की कॉन्टिन्यूटी चेक करनी है कि कॉन्टिन्यूटी है या नहीं है, वायर टूटी तो नहीं है। तो वो जब चेक करने के लिए मैंने फ्यूज बॉक्स अपना बाहर निकाला इस तरह से, और उस बार उस टाइम पे जब मैंने चेक करना शुरू किया तो यहाँ पे मेरा बल्ब जो है वो ग्लो करना शुरू कर दिया। मैं आपको दिखाता हूँ, ये ब्रेक स्विच के ऊपर में मैंने यहाँ पे अपना टेस्ट पेन लगाया और थोड़ा सा इसको जैसे हल्का सा फ्यूज बॉक्स को हिलाऊंगा तो ये ग्लो करना शुरू कर दे रहा है। तो वायरिंग का फॉल्ट जब आप स्टेप बाय स्टेप चलते हैं उस टाइम पे आपको ढूंढना इजीली हो जाता है। मैं आपको थोड़ा सा अच्छे तरीके से दिखाता हूं कि मामला है क्या। यहाँ पे जो पिंक वाली वायर है ये मेरे ब्रेक स्विच की वायर है। तो ये पिंक वाली वायर को जिस टाइम पे देखेंगे, मैं अंदर की तरफ धकेल रहा हूँ थोड़ा सा, तो मेरा बल्ब ग्लो करना शुरू कर दे रहा है। और जब छोड़ रहा हूँ, मैंने लगा रखा है ब्रेक स्विच के ऊपर, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, तो जब मैं इसको हल्का सा छोड़ रहा हूं जिस टाइम पे, तो ये बंद हो जा रहा है और दबाने पे जो है वो बल्ब मेरा चालू हो जा रहा है। तो कहने का मतलब ये है, अब मैं ब्रेक स्विच को भी आपको चेक करके दिखाई देता हूं। ये जो ग्रीन और व्हाइट वाली वायर है इसके ऊपर में अगर हम टेस्ट पेन लगाएंगे जिस टाइम पे, तो ब्रेक स्विच को ये ऑपरेट करेगा क्योंकि ये बाईपास वायर है।
तो यहाँ पे मैं पहले इसको थोड़ा सा टाइट कनेक्शन कर देता हूँ। ये देखिएगा जो पिंक वाली वायर है, इसको दबाने के बाद में यहाँ पे भी दूसरी वायर में भी बल्ब ग्लो कर रहा है, क्योंकि हमने ब्रेक स्विच बाहर निकाल रखा है, तो अभी ये ओपन कनेक्शन है एकदम प्रॉपर। तो जब मैं ब्रेक स्विच को यहाँ पे दबाऊंगा नीचे से, तो देखिए एकदम फर्स्ट क्लास जो है मेरी ब्रेक ऑपरेट हो रही है, मतलब बल्ब मेरा बंद हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे देखो ये नीचे लग रखा है ना इसका स्टॉपर सा, तो इसको दबाने पे मेरा आराम से टेस्ट पेन जो है वो बंद हो रहा है और चालू हो रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि जो फॉल्ट होता है कभी-कभी बहुत छोटा सा होता है और बहुत अजीब से फॉल्ट होते हैं। तो जब हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे तो हमारे को ईजी हो जाता है ढूंढना, बट जब पुरानी गाड़ियां होती हैं तो बहुत दुख देता है फॉल्ट ढूंढना वायरिंग का स्पेशली, क्योंकि इतने हाथ उसमें लग चुके होते हैं, इतनी परेशानियां वहां पे <laughs> हो चुकी होती हैं, गाड़ी के साथ इतना अत्याचार हो चुका होता है कि इस तरह के फॉल्ट जो है बाहर निकल के आते हैं। अगर यहाँ पे सप्लाई नहीं आ रही है तो आपको एक बार फ्यूज बॉक्स से पहले कॉन्टिन्यूटी चेक करनी होती है। तो कॉन्टिन्यूटी अगर नहीं आए तो वायरिंग रिपेयर करनी होती है। अगर कॉन्टिन्यूटी आ रही है उसके बाद के प्रोसेस को अगर आपको जानना है तो आपको मेरे को एक बार कमेंट करके बताइएगा, मैं एक वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा step by step complete wiring check करने की। पर यहाँ पे तो फॉल्ट जो है वो बहुत ही छोटा सा था, बट बहुत अजीब सा फॉल्ट है। ये कई बार मिल जाता है, कई बार नहीं मिल जाता है, क्योंकि ये इंटरमिटेंट होता है। जब गाड़ी आपकी थोड़ी सी खड्डों में जाएगी उस टाइम पे ब्रेक स्विच काम करना शुरू कर देगा, जब खड्डों में नहीं होगी, प्लेन रास्ते पे होगी तो ब्रेक स्विच काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे मैंने एक टेम्परेरी जुगाड़ लगाया है। इस जो वायर थी फ्यूज बॉक्स के पीछे में मैंने थो, थोड़ी सी दो माचिस की तीलियां जो है अंदर घुसेड़ दी हैं, सो that कि ये थोड़ा टाइट रहे। तो तीलियों के साथ में इसको माचिस की तीलियों के साथ में मैंने टाइट कर दिया है। अब ये ब्रेक स्विच मेरा एकदम फर्स्ट क्लास ऑपरेट करेगा। ब्रेक स्विच के बारे में और बहुत सारी मजेदार जानकारियां मेरे पास में हैं जो कि आपके साथ में जरूर शेयर करना चाहूंगा। तो आने वाली वीडियोस में वो सारी जानकारियां आपको ब्रेक स्विच के बारे में स्पेशली मिलेंगी, और जो मजेदार जानकारियां हैं आप बताइएगा मेरे को कमेंट करके कि आपको चाहिए या नहीं चाहिए। तो आशा करता हूं ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।